हेलो स्टूडेंट, तो आज हम लेकर के आए हैं एक और theorem, और ये theorem जो है हमारी रिलेट करती है MSc 4th sem functional analysis से, ठीक है। जिन्होंने क्या है इस वीडियो से प्रीवियस वाली तीन वीडियोस देख रखी हैं उन्हें तो पता होगा, ठीक है, कि ये जो theorem है ये हमारी उन्हीं से रिलेट करती है, ठीक है। जो ये पहली बार theorem देख रहे होंगे वो क्या है, इससे प्रीवियस वाली जो तीन वीडियोस हैं आप उनको जा करके देख लीजिए, अब आपके क्या है कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे, तभी आपको ये theorem समझ में आने वाली है, ठीक है। ये उन्हीं तीन टॉपिक्स की theorem है जिसमें जो हमारा पहला टॉपिक था Unitary Operator, दूसरा normal operator, तीसरा self-adjoint operator, ये उन्हीं से रिलेट करती भी theorem है, ठीक है। अगर आपने देख रखी है तो बहुत बढ़िया है, अगर आपने नहीं देख रखी तो तीनों वीडियोस का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, उन तीनों वीडियोस को आप वहां से जाकर देख लें, ठीक है। क्योंकि इस theorem को समझने से पहले आपको वो दो टॉपिक तो पता ही होने चाहिए। पहला Unitary Operator किसे कहते हैं, दूसरा normal operator किसे कहते हैं, ठीक है। अगर ये दो टॉपिक आपको पता होंगे तो ही आप कर सकते हैं, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आप पहले मैंने वीडियोस के लिंक दिए हैं तीनों के, वो जाकर आप देख लें, ठीक है। वैसे जरूरत तो खाली दो ही टॉपिक की है इस theorem को समझने के लिए, तीसरा भी अगर आप देख लेंगे क्योंकि सेम ही है तीनों की डेफिनेशन, खाली लास्ट में चेंजेस है, वो मैंने सब वहां पर समझा रखा है, ठीक है। तो अब देखते हैं हम इस theorem के स्टेटमेंट को, ठीक है। तो इसका स्टेटमेंट क्या है, यह है इसके theorem कि एवरी Unitary Operator, हर एक Unitary Operator is normal, कि हर एक Unitary Operator हमारा क्या होता है, normal होता है। But converse is not true, अगर हम इसका Converse करें यानी कि उल्टा करें तो वो क्या है हमारा ट्रू नहीं होता, यानी कि हर एक normal operator Unitary Operator नहीं होता, ठीक है। तो ये हमें इसमें प्रूफ करके दिखाना है, ठीक है। अब इससे पहले जब भी मैं कह रहा हूं कि आपको Unitary Operator और normal operator पता होने चाहिए, ठीक है, फिर भी मैं आपको दोनों ही कंडीशन दिखा देता हूं कि Unitary Operator और normal operator की कंडीशन क्या-क्या होती हैं इसी वीडियो में, ठीक है। तो पहला इसमें जो है Unitary Operator, ठीक है, Unitary Operator कंडीशन हमारी ये होती है कि टी स्टार हमें प्रूफ करना होता है कि ये बराबर होना चाहिए किसके, टी इनवर्स के, ठीक है। ये होगा हमारी Unitary Operator की। अब दूसरा जो normal operator उसकी कंडीशन होती है टी टी स्टार बराबर होना चाहिए टी स्टार टी के। अब ये दो कंडीशन है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, हर एक यूनिटरी को normal operator प्रूफ करना है, ठीक है। अगर हम ये कर देते हैं तो हमारी जो theorem है वो प्रूफ हो जाएगी। और दूसरा उसमें बोला है Converse इज नॉट ट्रू, कि हर एक normal operator क्या नहीं होता, Unitary operator नहीं होता, ठीक है। इसलिए मैं कह रहा हूँ पहले आप ये दो वीडियोस जा करके देख लें, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, ठीक है। तो अब देखते हैं हम ये theorem को। पहले मैं आपको यहाँ पर लिखकर भी बता देता हूँ कि पहला था हमारा Unitary operator, तो वो था हमारा कि जो हमारा टी स्टार है बराबर होगा किसके, टी इनवर्स के, पहला। दूसरा था हमारा normal operator, वो था हमारा टी टी स्टार बराबर होगा टी स्टार, ठीक है, दूसरा ये था। तो यही ध्यान रखिए, दोनों ही चीज़ें हमें इसमें प्रूफ करनी है, ठीक है। प्रूफ करने के लिए हमें क्या प्रूफ करना है कि हर एक Unitary operator क्या होता है, हमारा normal operator होता है, ठीक है। अब हमें पहले प्रूफ करना है normal operator, तो हमें पता होना चाहिए normal operator की कंडीशन क्या होती है। इससे पहले मैंने आपको दिखाई भी और यहाँ पर लिख कर भी दिखाई। तो normal operator की हमारी कंडीशन ये है। तो इसे प्रूफ करने के लिए हमें क्या है, टी पता होना चाहिए कि टी हमारा क्या होगा और दूसरा टी स्टार क्या होगा। अगर ये दोनों हमारे पास होंगे तभी हम इस कंडीशन को प्रूफ कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, टी को मान लेंगे और टी स्टार वहाँ से निकाल लेंगे, ठीक है। फिर हम ये चीज़ प्रूफ कर सकते हैं कि टी टी स्टार बराबर होगा टी स्टार टी के। तो हमें इसको मानना पड़ेगा कि सपोज टी बराबर ये होगा, ठीक है, वो हम देखते हैं अभी आगे। तो हम क्या करेंगे यहाँ पर, तो हम यहाँ पर मान लेंगे टी बराबर फोर आई और कैपिटल आई। आई हमारा यहाँ पर जो है बड़ा वाला जो है कैपिटल वाला, वो हमारा क्या है, आई आइडेंटिटी operator, ठीक है। तो हम ऐसे लिख सकते हैं कि टी बराबर हम मान लेंगे फोर आई, ये हो गया, और ये जो आई होगा हमारा, ये होगा हमारा आइडेंटिटी operator, ठीक है। तो हमारे पास टी आ गया और इसी के क्या निकाल लेंगे, टी स्टार। तो टी स्टार हमारा फोर आई और कैपिटल आई का स्टार। तो इसका कर लेंगे हम कि इसका स्टार क्या होगा, वो आपके यहाँ पर सामने वो माइनस में हो जाएगा सेम, इसका माइनस में आई और आई स्टार आ गया, आई स्टार का क्या हो जाएगा आई। तो टी स्टार हो गया माइनस के फोर आई आई के, ठीक है। ये हमारा टी आ गया, ये आ गया हमारा टी स्टार। अब क्या करेंगे, क्योंकि हमें कंडीशन क्या है, टी टी स्टार बराबर प्रूफ करना है टी टी स्टार के, तो पहले हम ये कंडीशन प्रूफ करेंगे, फिर सेकंड हम ये प्रूफ करेंगे, ठीक है। जैसे हम एल एच एस और आर एच एस वाले क्वेश्चन करते थे ना, सेम वैसे ही है, ठीक है। तो अब देखते हैं हम पहले ये टी टी स्टार निकालना है, तो पहले हमने यहाँ टी की वैल्यू रख दी, हमारी टी की वैल्यू हो गई, और ये हमारी किसकी वैल्यू हो गई, टी स्टार की वैल्यू हो गई, ठीक है। दोनों वैल्यू आ गई। अब क्या करेंगे, जब दोनों वैल्यू रख दी इनकी क्या है, मल्टीप्लाई कर देंगे आपस में, फोर की फोर से करेंगे सोलह आ जाएगा, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, आई क्या ऐसे करेंगे क्या हो जाएगा, आई स्क्वायर, और आई स्क्वायर का मान कितना होता है, माइनस के वन, माइनस वन हो गया। तो इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं, यहाँ पर आ जाएगा सोलह, सोलह और ये सोलह का का होगा हमारा माइनस का। फिर क्या है यहाँ पर आई इसकी वैल्यू आ जाएगी, आई स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन और यहाँ पर आई स्क्वायर हो जाएगा, तो माइनस और माइनस प्लस हो जाएंगे, यहाँ सोलह आ जाएगा और ये आई स्क्वायर, ठीक है। तो ये हमारी यहाँ से बना, ये आ गया आपके सामने, ठीक है। अब दूसरी कंडीशन कि यहाँ पर लिखा है कि आई स्क्वायर बराबर होगा आई के। अगर आप आइडेंटिटी, जो हमारे पास मैट्रिक होती है आई बराबर आपने पढ़ा होगा वन जीरो जीरो वन, ये होती है। अब वहां पर क्या है, आई स्क्वायर यानी कि आई से आई की मल्टीप्लाई है, तो अब क्या करेंगे, आई स्क्वायर निकालेंगे, यानी कि आई क्रॉस आई। मैं आपको करके दिखा देता हूँ, one zero zero one cross one zero zero one. अब अगर आप इनकी मल्टीप्लाई करेंगे दोनों की तो हमें क्या मिलेगा, वन जीरो जीरो वन, यानी कि आई स्क्वायर बराबर हमें क्या मिलेगी, मैट्रिक्स मिलेगी, जिसे हम क्या बोल सकते हैं, आई बोल सकते हैं। इसलिए हमने यहाँ पर क्या लिख दिया कि आई स्क्वायर बराबर होगा आई, ठीक है। इसलिए हमने यहाँ पर सीधे ये बात लिख दी, ठीक है, वरना आप ऐसे भी लिख सकते हैं कि आई स्क्वायर का मान हमारा कितना आ जाएगा, आई, ठीक है। तो ये हमारा मान आ गया आई। टी टी स्टार की वैल्यू कितनी आ गई, सोलह आई, ठीक है। ये हमारा एक तरीके से एल एच एस हो गया। अब देखते हैं हम आर एच एस यानी कि टी स्टार टी की वैल्यू कितनी आएगी। तो यहाँ चलते हैं फिर हम, टी टी स्टार है हमारे पास बराबर, पहले हमने टी स्टार की रख दी वैल्यू जैसे हमें दे रखा था, दूसरी वैल्यू हमने किसकी रख दी, टी की रख दी, ठीक है। अब क्या करेंगे, वही सेम मल्टीप्लाई कर दी, सोलह आ गया, वो भी माइनस के सोलह आएगा यहाँ पर, ठीक है। फिर क्या होगा, आई स्क्वायर हो जाएगा, आई स्क्वायर का मान कितना हो जाएगा, माइनस के वन, और इसकी करेंगे आई स्क्वायर, तो प्लस के कितना हो जाएगा सोलह, और आई स्क्वायर का मान मैंने अभी आपको बताया ही कैसे निकलेगा, आई हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर भी वैल्यू हमारी सेम आई और यहाँ पर भी हमारी वैल्यू सेम आई, तो हम ये बोल सकते हैं कि टी टी स्टार बराबर होगा टी स्टार टी के, ठीक है, ये हो गया। तो हम क्या है यहाँ पर लेकर के चले थे क्या, Unitary Operator, सही है, Unitary Operator हम लेते हुए चले थे, और ये हमने क्या प्रूफ कर दिया कि ये क्या होता है, normal होता है, ठीक है। हमें यही तो प्रूफ करना था, normal, नॉर्मली कंडीशन ही होती है। तो ये हमारा क्या प्रूफ हो गया कि ये हमारा क्या है, normal है, ठीक है। पहला हो गया, इजी theorem है, इसमें कुछ नहीं है ऐसा, ठीक है। और दूसरा, अब दूसरा उसने क्या बोला था कि Converse इज नॉट ट्रू, कि अगर हम इसका Converse करें तो वो क्या है हमारा ट्रू नहीं होता, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि अब हमें ये पता है कि हमें इसका Converse करना है, तो Converse का मतलब उल्टा, यानी कि हमें normal operator से Unitary Operator बनाना है। और Unitary Operator की मैंने अभी आपको कंडीशन दिखाई हुई थी, टी स्टार बराबर हमें प्रूफ करना होगा टी इनवर्स के, ये कंडीशन हमने लिखवाई थी, ठीक है।
अब क्या करेंगे हम कि हमें पता है कि टी स्टार बराबर नहीं है टी स्टार के, ठीक है, हेडिंग डाल लेना कन्वर्सली, और टी स्टार बराबर नहीं है टी के, कैसे, अभी हमने यहाँ पर टी भी निकाला और एक टी स्टार भी निकाला, ठीक है, कहीं ये बराबर हैं दोनों, नहीं है बराबर, तो हम सीधे यहाँ से लिख देंगे कि ये आपस में बराबर नहीं है, ठीक है, कि टी स्टार बराबर नहीं है किसके, टी के, ठीक है। अब क्या है, अगर आप जैसे हमारे पास टी हो गया, हमने अभी टी निकाला, मान के चले थे फोर आई आई, अगर यहाँ से आप टी इनवर्स निकालेंगे, ठीक है, तो वैल्यू आपकी क्या आएगी ये, ठीक है, जब आप टी इनवर्स निकालेंगे तो इसकी वैल्यू आ जाएगी माइनस के एक बटे चार आई आई, तो ये आ जाएगी आपकी टी इनवर्स की वैल्यू। हमें क्या है, Unitary Operator के लिए कंडीशन प्रूफ करनी होती है। क्या कंडीशन प्रूफ करनी होती है, कंडीशन ये हमें प्रूफ करनी होती है कि टी स्टार बराबर है किसके, टी इनवर्स के। अगर ये बराबर होगा तो हम इसे क्या बोल सकते हैं, यूनिटरी, यूनिटरी बोल सकते हैं अगर ये होगा तो, ठीक है। अब हम यहाँ पर वैल्यू रख के देखते हैं, अगर सेम आ रही होगी तो हम लिख देंगे कि ये क्या है हमारा, हर एक normal operator हमारा Unitary Operator होता है, अगर सेम नहीं आएगी तो वो क्या होगा, उसका Converse ट्रू नहीं होगा। तो पहले टी स्टार की रख लेते हैं, टी स्टार की वैल्यू हमारी यही आई थी अभी निकल के, तो टी स्टार की जगह हम रख लेते हैं माइनस के फोर आई और आई, ये आ गई हमारी टी स्टार की वैल्यू। अब टी इनवर्स की, टी इनवर्स की अभी यहाँ पर वैल्यू भी लिख रखी है मैंने और ये बता भी दिया मैंने यहाँ पर, तो टी इनवर्स की वैल्यू हो गई हमारी माइनस के एक बटे चार आई आई, तो कहीं से ये सेम है, इक्वल नहीं है, तो हम सीधे यहाँ से लिख देंगे क्या कि माइनस के फोर आई यानी कि टी स्टार इक्वल नहीं है किसके, टी स्टार, कंडीशन को पूरा नहीं कर रहा, तो हम क्या बोलेंगे कि हर एक जो भी Converse इज नॉट ट्रू, यानी कि हर एक normal operator हमारा Unitary Operator नहीं होता, ठीक है। अगर ये कंडीशन प्रूफ हो जाती है, अगर ये हम प्रूफ कर देते कि टी स्टार बराबर होगा किसके, टी इनवर्स के, ये हम प्रूफ कर देते तो हम यहाँ पे लिख देते कि हर एक normal operator हमारा क्या होता है, Unitary Operator होता है, ठीक है। तो यही यहाँ पर लिखा है कि टी स्टार बराबर नहीं होगा टी इनवर्स के, क्योंकि इसकी वैल्यू हमारी इतनी आ रही है तो हमने यहाँ पर लिख दी। अब यहाँ से हम क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि so normal operator is not unitary operator, कि हर एक normal operator जो हमारा normal operator होता है वो हमारा क्या है, Unitary Operator नहीं होता, ठीक है। इजी theorem है और बहुत बार exam में आ चुकी है, ठीक है, क्योंकि इजी theorem है तो ये क्या है, डेफिनेशन के साथ में आती है। ये जो theorem है normal operator और Unitary Operator की है, तो साथ में क्या है वो दस नंबर के क्वेश्चन में इन दोनों की डेफिनेशन पूछ लेगा और साथ में theorem दे देगा, ठीक है, कि इस theorem को प्रूफ करो, या एक की डेफिनेशन दे देगा दोनों में से और कहेगा कि इस theorem को प्रूफ करो, ठीक है। इजी theorem है, कुछ नहीं है, इजी theorem है, बस आपको पता होना चाहिए क्या Unitary Operator और normal operator. इसलिए कह रहा हूं कि आपने अगर वीडियो देख रखी है तो आपके लिए बहुत सही है। अगर आपको नहीं पता कि क्या होते हैं हमारे, ठीक है, तो मैंने पहले से इन पर क्या है वीडियो बना रखी है, उनके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाकर देख लेना। जो मेरी वीडियोस पहले से देखते हुए आ रहे होंगे उनके लिए क्या है ये इजी theorem होगी, क्योंकि वो मेरे साथ शुरू से ही पढ़ते हुए आ रहे हैं, उन्हें पता हुआ, ठीक है, क्योंकि मैंने सब बता रखा है उन्हें। अगर आपको इससे रिलेटेड यानी कि functional analysis MSc 4th Sem से रिलेटेड और भी टॉपिक्स चाहिए हो तो मैंने क्या है उस पर एक प्रॉपर प्लेलिस्ट बना रखी है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर आप देख लेना। वहां पर आपको सारे के सारे टॉपिक मिल जाएंगे। बाई चांस अगर आपको कोई टॉपिक ना मिले जो आपको चाहिए हो तो आप कमेंट कर देना, मैं उस पर क्या है वीडियो जल्द से जल्द बना दूंगा, ठीक है। और अभी क्या है, आप पहली बार मेरी वीडियोस को देख रहे हो तो सबसे पहले क्या है आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सबसे महत्वपूर्ण आप बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें, जिससे क्या है मैं जब भी MSc 4th Sem से रिलेटेड किसी भी टॉपिक्स पर या theorems पर, ठीक है, वीडियोस अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जा सके, ठीक है। और अगर आपको MSc 4th Sem के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी चाहिए हो, ठीक है, तो मैंने क्या है उस पर भी एक प्रॉपर प्लेलिस्ट बना रखी है, उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर देख लेना। और क्या है वो प्लेलिस्ट आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना, उनके, उनको भी, उनको भी पेपर अभी तक नहीं मिले हो तो उन्हें भी आप शेयर कर देना, ठीक है। तो मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक क्या है आप हमारी वीडियोस को लाइक करें, कमेंट करें, कमेंट कर कर हमें जरूर बताएं कि ये वीडियोस आपके exam के लिए हेल्पफुल थी या नहीं थी, ठीक है। और functional analysis की प्लेलिस्ट को भी अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, ठीक है। तो मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट टॉपिक के साथ में।